जावा for loop के बारे में समझते हैं। मान लीजिए एक कोड लिखा हुआ है for int i equals to zero i less than four i plus plus print i right तो अब ये for loop एग्जैक्टली काम कैसे करेगा वो समझते हैं। तो यहाँ एक एग्जाम्पल दिया गया है। मान लीजिए ये एक गोडाउन है और वहाँ गोडाउन में घुसने के लिए एक गेट है। गेट के सामने से आदमी जाएगा। अब आदमी का जो नाम है वो है आई राइट क्योंकि कोड में आई लिखा है तो आदमी आई ही हो सकता है। ये जे के एल आएगा तो उसको वैसे ही एंट्री नहीं मिलेगी। तो जब आई पहली बार आता है तो उसको क्या किया जा रहा है? I is equals to zero उसको एक वैल्यू असाइन कर दिया जा रहा है फ़र्स्ट टाइम में, जो होगा ज़ीरो। तो जैसे ये पहली बार आएगा तो आई को वैल्यू असाइन हो गया क्या? ज़ीरो, राइट? तो I equals to zero हो गया। अब क्या चेक करेगा गेट कि ज़ीरो लेस देन फोर है कि नहीं? हाँ जी है, तो इसको अंदर अलाउ कर देगा, मतलब वो लूप के अंदर आ जाएगा और वहाँ से क्या होगा, वो एक बोरी उठाकर लेकर चला जाएगा, राइट? और जैसे ही वो बाहर जाता है तो क्या होता है, आई प्लस प्लस हो जाता है। तो जब आई का वैल्यू जो ज़ीरो था, अब वो जब नेक्स्ट टाइम आएगा तो वो क्या हो जाएगा, आई का वैल्यू वन हो गया, राइट? अब फिर से वन चेक करेगा कि वन लेस देन फोर है कि नहीं, तो जी हाँ है, इसीलिए फिर से उसको पास मिल जाएगा अंदर आने के लिए। वो क्या करेगा, दूसरी बोरी उठाकर लेकर चला जाएगा, राइट? तो अब जैसे ही वो बाहर जाता है तो आई का वैल्यू क्या हो जाएगा इस बार, जब फिर से वो आएगा तो इंक्रीमेंट हो गया आई प्लस प्लस, तो इस बार हो जाएगा टू, तो टू जो है वो भी लेस देन फोर है, तो इसलिए फिर से पास मिल जाएगा। वो तीसरी बोरी उठाकर फिर से लेकर बाहर आ जाएगा। अब आई का वैल्यू क्या हो गया इस बार इंक्रीमेंट होके इस बार थ्री हो जाएगा, क्योंकि आई प्लस प्लस हो रहा है, और थ्री लेस देन फोर है, जी हाँ बिल्कुल है, फिर से पास मिलेगा। और वो क्या करेगा, इस बार चौथी बोरी जो है उसको भी लेकर बाहर आ जाएगा, राइट? अब आई का वैल्यू क्या हो गया, इस बार जब वो गेट पर आएगा तो आई का वैल्यू हो गया फोर। अब फोर जो है वो लेस देन फोर चेक होगा, जी नहीं, ये बिल्कुल नहीं है, और क्योंकि कंडीशन सेटिस्फाई नहीं होता है फोर के लिए, इसलिए इसको आई को यहीं पर रोक लिया जाएगा। अब ये अंदर नहीं जा सकता और एक भी बोरी लेकर नहीं आ सकता। तो हमने क्या किया था, सिर्फ प्रिंट किया था आई का वैल्यू, तो आई का वैल्यू जो है वो प्रिंट हो जाएगा यहाँ पर क्या, इनिशियली हमने जीरो रखा है इसलिए वन से नहीं प्रिंट होकर ये क्या होगा, पहली बार जीरो प्रिंट करेगा, दूसरी बार वन प्रिंट करेगा, दूसरी बार टू प्रिंट करेगा और थ्री प्रिंट करेगा। तो हमें जो आउटपुट मिलेगा वो होगा जीरो वन टू थ्री, ठीक है। तो इसी तरह से for loop काम करता है।